नमस्कार दोस्तों, Presumptive Taxation बहुत से करदाताओं के लिए, पर्टिकुलरली व्यापारी वर्ग के लिए एक वरदान है। आप कहेंगे अनूप जी आपने वरदान जैसा टर्म क्यों यूज किया? आज के इस डिस्कशन से दोस्तों इसी वरदान को आपके सामने डिटेल के रूप में रखने जा रहा हूँ कि क्यों ये पर्टिकुलर स्कीम एक प्रकार की वरदान है, कौन इस वरदान का लाभ उठा सकता है, कौन इस वरदान का लाभ नहीं उठा सकता। इस तरीके के बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के दोस्तों आज मैं C Anoop Bhatia presumptive taxation scheme for assessment year 2024-25 लेकर के आपके समक्ष हाजिर हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं what is presumptive taxation of income. ये आय का Presumptive Taxation होता क्या है। आप सीधी सी बात ये मान करके चलिएगा कि मैं ये जो वीडियो लेकर के आया हूँ ये मुख्य रूप से व्यापारी वर्ग के लिए, जो चाहे एसएमई सेक्टर से हो सकते हैं, जो ट्रेडर्स हो सकते हैं, होलसेलर हो सकते हैं, एक ऑटो रिक्शा चालक हो सकता है, कोई व्यक्ति अपनी ब्यूटी सलून चला रहे होंगे, कोई कपड़े का काम कर रहे हैं, हर प्रकार का व्यापारी मेरी इस पर्टिकुलर, अ, Presumptive Taxation से रिलेटेड वीडियो का लाभ उठा सकता है। हाँ, कौन इसका लाभ नहीं उठा सकते, उनके लिए क्या दूसरे ऑप्शन अवेलेबल हैं, वो भी मैं आज की इस वीडियो से आपके समक्ष रखूँगा। लेकिन Presumptive Taxation होता क्या है, अगर इस बात पर बोलूं दोस्तों, तो ये इस प्रकार से आप कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं कि प्रिज्यूम करना या एक तरीके की प्रिजम्पशन लेना कि ओके मेरे इस व्यापार में ये इनकम है। आप सरकार की सोच को समझिए कि अगर मैं किसी व्यापार में कोई नेट प्रॉफिट कमाता हूँ तो मुझे सरकार को बताना पड़ेगा कि हाँ साहब मैंने 2 करोड़ का turnover किया और इसके ऊपर मैंने सपोज फॉर एन एग्जांपल 25 लाख रुपए कमाए, तो भारत सरकार ये मानेगी कि ओके 2 करोड़ में से इस व्यक्ति के पास 1 करोड़ 75 लाख के खर्चे का हिसाब है। अब मैं बोला कि साहब इतना मैं अकाउंट्स में अच्छा नहीं हूँ या मेरे पास में एक अकाउंटेंट रखने के, अ, बराबर कोई पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट नहीं थी या मैं उतना खर्च नहीं करना चाहता था, पर मैं अंदाजा मानता हूँ कि 2 करोड़ रुपए के ऊपर मैंने 25 लाख रुपए से 12.5% कमाए। तो क्वेश्चन ये आता है कि जब हमसे खर्चे प्रूव करने के लिए कहा जाएगा और हम नहीं दे पाएँगे तो किसी भी लेवल पर जाकर के इनकम टैक्स अथॉरिटी हमारे लिए एडिशन कर सकती है इनकम में। तो भारत सरकार ने सोचा कि ओके व्यापारी वर्ग को एक सिंपल स्कीम देते हैं कि आप मिनिमम 8% या उससे ज्यादा मार्जिन बता दीजिए जो आपको लगता है आपके व्यापार में, और हम उसको एज सच एक्सेप्ट कर लेंगे बिना आपकी बुक्स को देखे, बिना आपकी बुक्स को मंगाए। तो Presumptive Taxation की स्कीम दोस्तों कैसी स्कीम है कि असेसी यानी व्यापारी।
एक मैन्युफैक्चरर भी यहाँ पर कवर्ड हो सकता है जो अपना प्रॉफिट परसेंटेज बताता है एक मिनिमम threshold या उससे ऊपर के, उस पर्टिकुलर threshold को, उस पर्टिकुलर प्रॉफिट को भारत सरकार आपकी इनकम के रूप में एक्सेप्ट कर लेती है। तो अब आपको मेरी बात से लिंक होना शुरू हो जाएगा कि अनूप भाटिया ने क्यों ऐसा कहा कि ये स्कीम एक, एक प्रकार से वरदान है। तो वरदान क्यों है? क्योंकि आपको बिना झंझट के एक इजी टैक्सेशन का format income tax department, income tax act यहाँ पर दे रहा है। That is a basic theme of presumptive taxation. तो दोस्तों अपनी बात को और थोड़ा स्पेसिफिक करता जाऊँगा एक एक स्लाइड से कि क्योंकि मैंने एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो आपके लिए डेवलप की, पर मुझे उसे Income Tax Act 1961 से मिलान करके देना है कि पहला क्वेश्चन आपके समक्ष रखता हूँ, who is covered under the presumptive taxation aspect for the purpose of section 44AD of Income Tax Act 1961। आज दोस्तों जो मैं Presumptive Taxation scheme पर आपसे चर्चा कर रहा हूँ, इसकी व्याख्या, इसके संदर्भ में प्रावधान इनकम टैक्स की धारा 44AD में वर्णित है। वहाँ एक टर्म यूज की गई एलिजिबल असेसी, के एक एलिजिबल असेसी को ही इस स्कीम का बेनिफिट मिलेगा Presumptive Taxation का। यहाँ एलिजिबल असेसी कौन-कौन है? एन इंडिविजुअल, यानी अगर आप व्यक्तिगत रूप से एक व्यष्टि के रूप में, एक इंडिविजुअल के रूप में अपना बिजनेस करते हैं, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली और a partnership firm who is a resident, यानी एक इंडिविजुअल एचयूएफ या पार्टनरशिप फर्म जो रेजिडेंट है, और यहाँ पार्टनरशिप फर्म में दोस्तों एलएलपी शामिल नहीं है, साथ ही कह सकता हूँ कंपनी भी यहाँ कवर्ड नहीं है। तो ये तीन मुख्य करदाता हैं यदि वो रेजिडेंट हैं और किसी प्रकार के व्यापार में है, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो, ट्रेडिंग हो, सर्विस प्रोवाइडिंग हो, वो 44AD का बेनिफिट ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों एक कंडीशन और है यहाँ पर, who has not claimed deduction under any of the section 10A, 10 double A, 10B, 10BA और deduction under provision of chapter 6 A part C. तो ये थोड़ा सा टेक्निकल मैटर है, लेकिन मैं इस पर केवल इतना सा कहूँगा कि अगर आपने इनकम टैक्स के चैप्टर 6 ए पार्ट सी में इनकम बेस्ड डिडक्शन नहीं लिए हैं और आप एक इंडिविजुअल एचयूएफ पार्टनरशिप फर्म है, तो आप एक व्यापारी के रूप में सेक्शन 44AD का बेनिफिट ले सकते हैं। एलिजिबल असेसी समझने के बाद में अगली टर्म जो आपको समझनी है वो ये समझना है, which business may avail the benefit of presumptive taxation, कि Presumptive Taxation का बेनिफिट कौन से बिजनेस को करते हुए लिया जा सकता है। तो एलिजिबल बिजनेस तक को लॉ में डिफाइन किया सेक्शन 44AD में, उसमें कहा eligible business means any business. देखिए दोस्तों एनी बिजनेस, तो कोई भी बिजनेस एलिजिबल बिजनेस होगा except the business of plying, hiring, leasing goods carriages referred to in section 44A। यदि आप ट्रक ऑपरेटर हैं, आपके ट्रक ओन्ड हैं और आप अपने ट्रक चलाते हैं, तो आप सेक्शन 44A में Presumptive Taxation का बेनिफिट लेंगे। इसलिए या कोई लॉरी ऑपरेट करते हैं या कोई गुड्स कैरेज व्हीकल ऑपरेट करते हैं तो आपको सेक्शन 44A में Presumptive Taxation बेनिफिट मिलता है। इसलिए उस परिस्थिति में दोस्तों आपको Presumptive Taxation का बेनिफिट 44 एडी में नहीं मिलेगा। वहाँ आपकी कंप्यूटेशन का एक मैनर 44 ए में होता है। ये एक पहली कैटेगरी है जो एलिजिबल नहीं है। दूसरा eligible business whose total turnover gross receipt in the previous year does not exceed the amount of 2 crore rupee, जिसका turnover 2 करोड़ से ज्यादा नहीं है, यानी अगर 2 करोड़ से ज्यादा का आपका turnover है तो आप presumptive taxation का बेनिफिट नहीं ले सकते। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेकिन दोस्तों फाइनेंस एक्ट 2023 से यानी असेसमेंट ईयर 24-25 ऑनवर्ड्स 2 करोड़ की सीमा में फर्दर रिलैक्सेशन करके 44 एडी में 3 करोड़ रुपए की सीमा कर दी गई है। यानी आपके 3 करोड़ रुपए तक के turnover पर आप एक मिनिमम परसेंटेज 44 एडी के हिसाब से यदि बता देते हैं तो आपकी बुक्स वगैरह की जाँच नहीं की जाएगी। जो प्रॉफिट आप बता रहे हैं वो भारत सरकार एज सच मान लेगी। परंतु 3 करोड़ की सीमा किन करदाताओं को उपलब्ध होगी ये समझिएगा दोस्तों मेरे साथ। Provided that where the amount और the aggregate of the amount received during the previous year in cash does not exceed 5% of total turnover or gross receipt of such previous year, this subclause shall have effect as if for the word 2 crore rupees, the word 3 crore rupees had been substituted. यानी अगर आपके total receipts for a particular financial year 5% से ज्यादा नहीं है कैश में, तो ऐसी परिस्थिति में आपको 2 करोड़ की जगह 3 करोड़ तक के turnover होने पर भी सेक्शन 44 एडी का बेनिफिट मिलेगा। यानी थंब रूल तो यह है कि जिनका turnover ग्रॉस रिसीट या टोटल सेल 2 करोड़ तक है वो सेक्शन 44 एडी के presumptive taxation का बेनिफिट ले सकते हैं। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का एज अ बिजनेसमैन जो इंडिविजुअल हो सकता है, एचयूएफ हो सकता है या पार्टनरशिप फर्म हो सकती है, नॉर्मल पार्टनरशिप फर्म, अगर उनके जो रिसीट्स हैं उसमें 5% से ज्यादा रिसीट turnover की, ग्रॉस रिसीट की कैश में नहीं है, 5% तक कैश चलेगा, तो ऐसी परिस्थिति में 2 करोड़ की जगह 3 करोड़ तक का turnover होने पर भी presumptive taxation scheme का बेनिफिट अंडर सेक्शन 44 एडी वो अवेल कर सकते हैं। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट और मैं बोल सकता हूँ लाभकारी प्रोविजन है फॉर द बिजनेसमैन कैटेगरी। एक और बात दोस्तों यहाँ पर कहूँगा कि एक प्रोफेशनल यहाँ पर कवर्ड नहीं है, क्योंकि प्रोफेशनल के लिए सेक्शन 44 एडी ए लागू होता है और प्रोफेशनल को बिजनेसमैन माना भी नहीं जा सकता। लेकिन बिजनेसमैन की कैटेगरी में जैसा मैंने पहले बोला, एक सर्विस प्रोवाइडर भी आ सकता है, मैन्युफैक्चरर भी आ सकता है, होलसेलर भी आ सकता है, ट्रेडर भी आ सकता है, किसी भी प्रकार का सर्विस प्रोवाइडर भी इस कैटेगरी में जनरली कवर्ड किया जा सकता है। अब अगला पॉइंट देखिए दोस्तों सेक्शन 44 एडी के रेफरेंस से, what is the minimum profit one needs to declare while opting for presumptive taxation under section 44AD। तो मैंने शुरू में आपको बोला था कि आपको एक मिनिमम परसेंटेज बताते हुए अपने प्रॉफिट का चलना है while you are offering your income in ITR under section 44AD। तो 44AD सबसेक्शन 1 कहता है Notwithstanding anything to the contrary contained in 28 to 43C, in the case of an eligible assessee engaged in eligible business, a sum equal to 8% of total turnover or gross receipt of the assessee in the previous year on account of such business, as the case may be, a sum higher than aforesaid sum claimed to have been earned by eligible assessee shall be deemed to be profits and gain of such business chargeable to tax under the head profits and gain of business or profession. तो मैं फिर रिपीट करता हूं कि मान लीजिए मेरे पास में डेढ़ करोड़ रुपए का turnover है, तो मेरे को मिनिमम आठ परसेंट का प्रॉफिट बताना है, यानी बारह लाख रुपए। अगर मैं बारह लाख या उससे ज्यादा का प्रॉफिट बता देता हूं तो मैं सेक्शन 44 एडी में तैयार हूं, 44 एडी में खड़ा हूं। लेकिन मान लीजिए मैं कहता हूं नहीं सर मेरा बारह करोड़ प्रॉफिट नहीं है, केवल बारह लाख प्रॉफिट नहीं है, केवल छह लाख प्रॉफिट है, तो मैं सेक्शन 44 एडी में एलिजिबल नहीं हूं। तो मिनिमम कितना परसेंटेज आपको बताना है? आपको मिनिमम परसेंटेज प्रॉफिट अर्न बताना है आठ परसेंट का। लेकिन जैसे ही मैं आठ बोला तो कुछ लोगों के दिमाग में आया नहीं नहीं अनूप जी अमाउंट तो छह परसेंट है, तो छह परसेंट कब है वो भी आपको समझना है। अब दोस्तों बात करता हूं छह परसेंट कब है, आठ परसेंट नहीं, अगर छह परसेंट भी मार्जिन बता देंगे तो चलेगा। तो एक प्रोविजो सेक्शन 44 एडी में बोला, provided that this subsection shall have effect as if for the word 8% the word 6% had been substituted in respect of the amount of total turnover gross receipt which is received by an account payee check, account payee bank draft or use of electronic clearing system through a bank account or through such other electronic mode as may be prescribed during the previous year or before the due date specified in subsection 1 of 139 in respect of that previous year. For an example, मैं मेरे एक सब्जी वाले हैं जिनसे मैं सब्जी खरीदता हूं, उनके यहाँ जाता हूं, देखता हूं ज़्यादातर पेमेंट उनके आजकल यूपीआई से आने लग गए। तो सब वो सब्जी और फलों का काम करते हैं, बहुत अच्छा उनका व्यवहार है। मैं भी उनके पास जाता हूं तो अक्सर यूपीआई से पेमेंट कर देता हूं। अब उस व्यक्ति ने मेरी सेवा लेनी चाहिए फॉर itr फाइलिंग, तो मैंने देखा कि साहब एक साल का उस सज्जन का turnover दो करोड़ रुपए है। मैंने अप्रिशिएट किया कि वाह यार दो करोड़ का turnover आपने किया। दो करोड़ में से दोस्तों डेढ़ करोड़ का turnover तो उस पर्सन के पास में यूपीआई पेमेंट से आ रहा था और बाकी पचास लाख उन्होंने बोला भाटिया जी बाकी का पेमेंट ये मेरे पास में कैश आता। तो मैंने बोला ठीक है, आपकी अगर मैं रिटर्न भरूंगा तो प्रिजम्पटिव इनकम डेढ़ करोड़ पे मिनिमम छह परसेंट और बाकी के पचास लाख पर मिनिमम आठ परसेंट बताते हुए मैं निकल जाऊंगा। इस प्रकार दोस्तों प्रिजम्पटिव इनकम की कैलकुलेशन की जा सकती है। एक बात जरूर जोड़ूंगा, ये जो छह परसेंट आठ परसेंट मैं आपके समक्ष रख रहा हूं ये मिनिमम अमाउंट है, मिनिमम परसेंटेज है। अगर आप इससे ज्यादा बताते हैं तो वो एक welcome step है, ठीक है। ज्यादा बताना चाहिए यदि आपके एक्चुअल प्रॉफिट ज्यादा है तो मैं हमेशा प्रमोट करता हूं कि आप आपकी रियल इनकम के लेवल के आसपास अपनी रिटर्न सेक्शन 44 एडी में फाइल करिए। सो ये पर्टिकुलर मैसेज यहां लेना बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब दोस्तों एक कैटेगरी यहाँ और रखता हूँ, who may not avail the benefit of presumptive taxation scheme as per section 44AD। आप कहेंगे Anoop ji individual, HUF, partnership firm, इनके अलावा बाकी कैटेगरीज को नहीं मिलता। बहुत बढ़िया। ऐसे लोग जो plying hiring of motor vehicle का काम करते हैं, मोटर व्हीकल मतलब वहाँ पर गुड्स कैरेज व्हीकल बोलूँगा, मान लीजिए कोई व्यक्ति बसेस चलाता है, ऑटो चलाता है खुद की, तो ऐसी परिस्थिति में या किसी और से लेकर के भी मैं आगे चलाता हूं, फॉर एन एग्जाम्पल एक कैब चालक हो सकता है, एक कोई बाइक चालक हो सकता है, क्या वो लोग 44 एडी में आ सकते हैं? बिल्कुल आ सकते हैं, पर कौन नहीं आ सकते? और ये कैटेगरी देखिएगा, following persons can't avail the benefit of 44 AD, a person carrying on profession refer to in subsection 1 of 44 double A. जो व्यक्ति प्रोफेशन परस्यू करते हैं वो 44 एडी का बेनिफिट नहीं ले सकते। A person who is earning income in the nature of commission और ब्रोकरेज, ऐसे व्यक्ति जो कमीशन ब्रोकरेज से इनकम कमाते हैं, for an example property dealer जो प्रॉपर्टी खरीद बेच में ब्रोकरेज कमाते हैं, वो भी इस कैटेगरी में 44 एडी में नहीं आएँगे। And a person carrying on any agency business, जैसे किसी के पास में सी एंड एफ एजेंसी हो सकती है, तो ऐसे व्यक्ति सेक्शन 44 एडी का बेनिफिट नहीं ले सकते। आप कहेंगे अनूप जी जब नहीं ले सकते तो उन्हें क्या ऑप्शन है? यदि आप प्रोफेशनल हैं तो सेक्शन 44 एडी में जाएँ, वहाँ Presumptive Taxation में कवर्ड है, वो मैंने यहाँ डिस्कस नहीं किया कॉन्सेप्ट। और यदि आप कमीशन या ब्रोकरेज की इनकम कमाते हैं, एजेंसी बिजनेस करते हैं, तो एक्चुअल प्रॉफिट पर आपको टैक्स देना होगा। अब यदि मैं मान लूँ कि आपने अपना मानस तय कर लिया क्योंकि Anoop ji I am fit as per your particular video कि मैं 44 एडी में एलिजिबल हूं, मैं इस सेक्शन का बेनिफिट लूंगा, तो मुझे जरा ये तो बताइए कौन सी itr भरनी है? आपको itr 4 भरनी है। परंतु दोस्तों यदि किसी के पास में प्रिजम्पटिव बिजनेस होने के साथ कैपिटल गेन वगैरह की इनकम हो या किसी और हेड की भी इनकम हो सब्सटेंशियल, तो ऐसी परिस्थिति में उन्हें itr 3 भी भरना पड़ सकता है। परंतु itr 3 भरने का मतलब ये नहीं है कि फिर आपको अपना बाकायदा profit and loss balance sheet देना है। आप itr 3 में भी Presumptive Taxation 44 AD का बेनिफिट ले सकते हैं। जब मैं आपसे बात करता हूं कि 44 एडी का बेनिफिट कौन ले सकता है, तो कुछ लोग जो 44 एडी में फॉल करते हैं उन्होंने मेरे से पूछा कि can one opt out of presumptive taxation scheme Anoop ji, क्या मैं Presumptive Taxation से बाहर भी जा सकता हूं? अब यहां कॉन्सेप्ट समझिएगा, section 44 AD subsection 4 5 combined reading ये कहती है, अगर आपने एक बार Presumptive Taxation का बेनिफिट लिया क्योंकि आप एलिजिबल turnover की कैटेगरी में थे 2 करोड़ 3 करोड़, और आप आगे के किसी ईयर में turnover लिमिट 2 करोड़ 3 करोड़ के अंदर होने के बावजूद बाहर जाना चाहते हैं, तो आप जा सकते हैं, यानी लोअर प्रॉफिट देन 6% और 8% बता सकते हैं, परंतु उस केस में आपको बाकायदा किताबें बनानी पड़ेगी और ऑडिट करानी पड़ेगी। और ऐसा आपको अगले जिस ईयर में आप विड्रॉ करेंगे उस ईयर में और उससे अगले 5 साल तक किताबें बनाना, ऑडिट कराने का क्रम जारी रखना पड़ेगा। यदि आप ये कंप्लायंस करने को तैयार हैं तो आप Presumptive Taxation से बाहर भी जा सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि Presumptive Taxation Scheme के बारे में ये जो वीडियो मैंने आपके समक्ष रखी, यहाँ जो मैंने 44AD पे चर्चा करी, मेरे देश के बहुत सारे व्यापारी वर्ग इस वीडियो से लाभान्वित होंगे, चाहे आप सर्विस प्रोवाइडर हों, होलसेलर हों, रिटेलर हों या कोई भी तरीके का आप छोटा-मोटा बिजनेस करते हो, तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज्ञानवर्धन करने में सहायक रहेगी और ये एक बहुत वरदान के रूप में स्कीम में मानता हूँ जिसका लाभ आपको उठाना चाहिए। ये भी मैं प्रेरित करता हूँ, यदि आप व्यापारी हैं तो अपनी रिटर्न जरूर भरिए, क्योंकि रिटर्न भरने का बेनिफिट न केवल इनकम टैक्स पर्सपेक्टिव से मिलता है, बल्कि एक व्यापारी के रूप में आप जब लोन लेने पहुंचेंगे, आपको चाहे होम लोन लेना हो, बिजनेस लोन लेना हो, वर्किंग कैपिटल लिमिट लेनी हो, वहां पर दोस्तों itr भरने का, Presumptive Taxation से भी itr भरने को बैंक्स कंसिडर करते हैं for loan purposes. So I hope आपकी नॉलेज यहाँ पर निश्चित रूप से बड़ी होगी। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।